हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। 5 मई से लेकर 10 मई तक president of China Xi Jinping तीन European Countries को विजिट करते हैं। ये विजिट अपने आप में प्रेसिडेंट शी और चाइना दोनों के लिए काफी सिग्निफिकेंट था और ये विजिट शुरू होने के पहले European मीडियाज में कुछ इस तरीके से परसेप्शन क्रिएट किया गया था कि इस विजिट का जो ऑब्जेक्टिव है वो प्रेसिडेंट Xi Jinping अचीव नहीं कर पाएंगे। लेकिन जैसे ही ये विजिट खत्म होता है वैसे ही जो एक सबसे बड़ा कंसर्निंग चीज निकल के आता है European Countries के लिए वो ये है कि europeanunion में देशों के बीच में यूनिटी नहीं है और बहुत हद तक इस डिसयूनिटी का जो रीजन है वो चाइना है। साथ में जब हम इस वीडियो को सुनेंगे तो बैक ऑफ द माइंड में कहीं ना कहीं हम अपने देश भारत को भी रखते हैं ताकि एग्जैक्टली हमें ये समझ में आए कि चाइना का प्रोग्रेस क्या है और भारत का प्रोग्रेस क्या है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि एग्जैक्टली क्या ऑब्जेक्टिव था प्रेसिडेंट शी का European Countries को विजिट करने का। मगर आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अभी अगर आप European मीडियाज को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ऑलमोस्ट सिमिलर हेडलाइन का इस्तेमाल किया गया है, जहां पे ये बताया जा रहा है कि europeanunion के जो देश है उसमें कितना ज्यादा डिसयूनिटी है। कुछ बातों का हमें ध्यान रखना बेहद जरूरी है। एक तो अलायंस क्रिएट करना या ग्रुप बनाना काफी आसान होता है, लेकिन उन सारे ग्रुप में जो देश होते हैं उन सभी को एक साथ लेके चल पाना बेहद मुश्किल होता है। जैसा कि अभी रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर चल रहा, लेकिन अभी भी बहुत सारे ऐसे europeanunion में देश हैं जो कहीं ना कहीं या कह ले बहुत हद तक रशिया को सपोर्ट कर रहे हैं इंटरनली। तो इससे भी जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है वो क्रिएट हो जाता है। उसके बाद अगर बात किया जाए तो ये विजिट इंपॉर्टेंट क्यों था प्रेसिडेंट Xi Jinping के लिए, तो एक तो लगभग 5 सालों के बाद प्रेसिडेंट शी यूरोप के विजिट पे थे और उसके बाद लगभग कलेक्टिवली यूरोप ने यह फैसला किया है कि 2035 तक इनके देश में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो गाड़ियां रहने वाली है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ही रहने वाली है। इसके पीछे का वजह बहुत ही साफ और सिंपल है कि जिस तरीके से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ा है उस ग्लोबल वार्मिंग को रिड्यूस करने का जो अभी सबसे आसान तरीका दिख रहा है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल का ही इस्तेमाल है। और उसके बाद ये कहने की जरूरत नहीं है कि चाइना का इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग जो प्लांट्स वगैरह हैं इनके सामने दुनिया का शायद ही कोई देश स्टैंड करता है। उसके पीछे का भी रीजन बहुत सारे हैं। एक तो चाइना उन सब देशों में सबसे आगे खड़ा आपको मिलेगा मोस्ट ऑफ द टाइम जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसे इन्वेस्ट करते हैं। चाइना लगभग इलेक्ट्रिक व्हीकल या इससे रिलेटेड जो भी काम है, यानी कि सेमीकंडक्टर बनाना या लिथियम आयन का मैन्युफैक्चरिंग करना या high grade lithium ion batteries को बनाना, इन सब में चाइना का इतना ज्यादा एक्सपर्टीज हो गया है कि चाइना जिस तरीके का इलेक्ट्रिक व्हीकल प्रोड्यूस कर पाएगा उस लेवल का प्रोड्यूस करना किसी और देश के बस का बात नहीं है। या यूं समझ लें कि जितने सस्ते कीमत में चाइना आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल्स दे देगा इतने सस्ते कीमत में किसी और देश की बस की बात नहीं है। तो कहीं ना कहीं जो European Countries है उनको डर है कि अगर चाइना से हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को इंपोर्ट करेंगे तो उनका जो लोकल मार्केट है या जो लोकल मैन्युफैक्चरर है उनके पास कोई मोटिवेशन नहीं बचेगा कि वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर काम करे। एज अ रिजल्ट ये होगा कि जो European मार्केट है वो हाईली डिपेंडेंट हो जाएगा चाइनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर। तो इन्हीं सबको देखते हुए europeanunion ने ये कलेक्टिवली फैसला किया कि जो इंपोर्ट ड्यूटी है उसको बढ़ा दिया जाए। अब क्योंकि अगर किसी भी तरीके से इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ता तो जो चाइना का इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडस्ट्री है उसको एक बहुत ही बड़ा सेटबैक मिलता। तो यहाँ से एज एन इंडियन हमें यह समझ में आता है कि अगर हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट में सही टाइम पे सही पैसे इन्वेस्ट करें तो चांसेस काफी हाई होता है कि उस स्पेसिफिक फील्ड में हम एज एन जाइंट निकल के आए और जितना ज्यादा आपका देश एक्सपोर्ट करेगा उतना ही ज्यादा जो सामने वाला देश रहेगा वो आपके ऊपर डिपेंडेंट रहेगा। और अगर बात किया जाए कि फ्रांस, सर्बिया और हंगरी को ही क्यों विजिट किया गया था या क्यों चूज किया गया था, तो इसके पीछे का भी बहुत सारे वजह हैं। एक तो फ्रांस का जर्मनी से नहीं बनता है और रिसेंट टाइम में जर्मनी और चाइना के बीच में रिलेशन थोड़े से खराब हुए हैं। जर्मनी के बहुत सारे ऑटोमोबाइल कंपनी ये फैसला कर चुके हैं कि वो चाइना से बाहर जाएंगे और अपने आप को मेजोरिटी ऑफ जो कंपनीज है वो जापान में अपने आप को सेटअप करना चाहते हैं। तो ठीक जर्मनी के अपोजिट एक देश है फ्रांस, और फ्रांस में बीते लगभग हम कह सकते हैं कि 10 से 15 सालों में चाइना खूब सारा इन्वेस्टमेंट किया है। तो जहां पे बिजनेस होते हैं वहां पे रिलेशन अच्छे हो ही जाते हैं। और उसके बाद सर्बिया और हंगरी में भी चाइना का खूब सारा इन्वेस्टमेंट है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के अंदर में आता है। तो यहां से हम एक चीज समझ सकते हैं कि बहुत ही सिलेक्टिव तरीके से चाइना अपने प्लान को बनाया है, जहां पे ये पूरे ग्रुप को टारगेट ना करके जो इंडिविजुअल देश है उनको टारगेट कर रहा। और मोर और लेस अगर किसी भी ग्रुप में अगर आपके 10 या 20% भी लोग आपके फेवर में अगर वोट करते हैं या आपके फेवर में कुछ कहते हैं तो फिर वो बहुत बड़ा बात हो जाता है। और ये बाकायदा एक्सपर्ट्स का कहना है जो स्पेसिफिकली चाइना के फॉरेन पॉलिसी को पढ़ते हैं और समझते हैं। उसके बाद लगभग ढाई साल हो चुके हैं रशिया और यूक्रेन वॉर में, जहां पे बहुत सारे ऐसे European Countries है जो इस वॉर के कारण उनका रशिया से जो क्रूड ऑयल था या जो नेचुरल गैस था उसका आना बंद हो गया। तो एज ए रिजल्ट ये होता है कि उनका इकोनॉमी पे इसका डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ा है। वहीं पे क्योंकि चाइना भी आज के डेट में एक ग्लोबल सुपर पावर है, तो बहुत बार ऐसा भी हुआ कि European Countries बढ़ चढ़कर चाइना को ये बोले हैं कि आप रशिया से बात करें और इस वॉर को जल्द से जल्द रुकवाएं। इसी बीच चाइना के ऊपर ये एलिगेशन लगाया गया है प्राइमरीली आपके यूएस के द्वारा, जहां पे ये कहा गया है कि चाइना रशिया को मदद कर रहा है वेपन्स भेज के, जहां पे प्राइमरीली आपके ड्रोन्स हो गए या कोई भी ऐसा सामान जिसका वॉर में इस्तेमाल किया जा सकता है। उसी चीज को चाइना कंप्लीट तरीके से इन-, इनकार करता है और जहां पे कहता है कि ये महज चाइना के ऊपर एलिगेशन लगाया जा रहा है। तो यहां से भी हमें समझ में आ रहा कि अगर कोई देश या ग्रुप ऑफ देश आपको ये रिक्वेस्ट करता है कि आप रशिया से बात करें और इस वॉर को रुकवाएं, तो ये एक साफ इंडिकेशन होता है कि आपका जो ग्लोबल प्रेजेंस है वो काफी बढ़ा है और आप केपेबल हैं कि आप वॉर रुकवा सकते हैं। वहीं पे अगर बात किया जाए सर्बिया का, तो सर्बिया europeanunion का मेंबर नहीं है, लेकिन सर्बिया एक पड़ोसी मुल्क है हंगरी, और हंगरी europeanunion का मेंबर है। तो कहने का मतलब है कि बहुत ही सिलेक्टिव तरीके से फ्रांस को चूज किया गया, सर्बिया को चूज किया गया, हंगरी को चूज किया गया, जहां पे दो देश europeanunion का मेंबर है और एक देश europeanunion देशों का नेबर है। और उसके बाद अगर बात किया जाए तो China का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, इसके तहत सर्बिया में खूब सारे इन्वेस्टमेंट किए गए हैं, जहां पे रेल प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट किया गया है, स्टील वर्क में इन्वेस्टमेंट किया गया है, या मोर और लेस अगर हम समझ लें तो वहां के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में खूब सारे इन्वेस्टमेंट किए गए हैं। और वहीं पे अगर हम बात करें हंगरी का, तो जब भी यूरोपियन यूनियन के अंदर में कोई भी ऐसा डिस्कशन हुआ है जिस डिस्कशन में अगर बात किया गया हो कि चाइना को काउंटर करना है, तो उस ओपिनियन या उस रेजोल्यूशन को हंगरी कंप्लीट तरीके से अपोज किया है। तो यहां से भी हम एक चीज समझ सकते हैं कि अगर हम दूसरे देशों में इन्वेस्टमेंट बढ़ चढ़कर करते हैं तो कहीं ना कहीं उस देश को हम डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कंट्रोल करते हैं, जो कि अगेन हम देख सकते हैं हंगरी और चाइना के एग्जाम्पल से। और अगर आप इससे रिलेटेड और भी अगर आप आर्टिकल्स पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि जिस तरीके से प्रेसिडेंट शी को welcome किया गया हंगरी और सर्बिया में, ये बताता है कि चाइना का इंपॉर्टेंस क्या है सर्बिया और हंगरी के लिए। वहीं पे अगर बात किया जाए यूरोपियन यूनियन के बारे में, तो उसको डर है कि अगर वो किसी भी तरीके से बढ़ा के चाइनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर टैरिफ ना लगाए तो पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि चाइनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पूरा का पूरा यूरोप में अपने आप को डोमिनेट कर ले। वहीं पे ये देखा गया है कि हंगरी चाइना के साथ मिलके जो चाइना का एक बहुत ही बड़ा इलेक्ट्रिक व्हीकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है BYD, उसका प्रोडक्शन सेंटर को खोला है। तो कहने का मतलब है जिस चीज से एक यूनियन बचा रहा है अपने आप को, उसी चीज को इन्वाइट कर रहा है उसी यूनियन का एक देश। तो ये भी एक काफी अच्छा एग्जाम्पल है कि अगर आप सामने वाले देश को सर्व करेंगे या उसके बेनिफिट के लिए कुछ काम करेंगे तो डेफिनेटली उसे भी आपके बेनिफिट के लिए काम करना पड़ेगा। और क्योंकि यूरोपियन यूनियन एक यूनियन है जहां पे हर छह महीने पे प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होते हैं, कहने का मतलब है कि हर छह महीने में एक नया प्रेसिडेंट अपॉइंट होता है रोटेटिंग बेसिस पे, तो इस बार चांसेस है कि हंगरी उस प्रेसिडेंसी को संभाले। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि किस तरीके से चाइना अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल को कोशिश कर रहा है कि यूरोपियन मार्केट में उतारे, और साथ में वो ये भी कोशिश कर रहा है कि जितने भी जो ग्रुप्स है या यूनियन है उसमें सिलेक्टिव तरीके से कुछ देशों को मदद करे, उनको बेनिफिट पहुंचाए, ताकि वो सारे देश चाइना का एज एन प्रॉक्सी काम करें। और ये चीज अपने आप में गलत भी नहीं है। geopolitics में अगर आप इफेक्टिव नहीं रहते हैं तो देश आपको डोमिनेट ही करते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.